omshanti. 9 अक्टूबर के ईश्वर में सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि बाप की आज्ञा समझ, मोहब्बत से हर बात को सहन करने वाले सहनशील भव। कई बच्चे कहते हैं कि हम राइट हैं, फिर भी हमें ही सहन करना पड़ता है कि मैंने जो बात कही वो राइट है, मेरे से गलती नहीं हुई है, लेकिन मुझे ही सहन करना पड़ा, मुझे ही सुनना पड़ा, मुझे ही दोष लेना पड़ा, मरना पड़ता है, मतलब कि अपनी ईगो को, अभिमान को, देहाभिमान को बिल्कुल मार देना पड़ता है। लेकिन यह सहन करना व मरना ही धारणा की सब्जेक्ट में नंबर लेना है। परमात्मा चाहते हैं कि हम सतयुग में जब जाएं तो हमारे अंदर राजाई संस्कार हों। एक राजा को सतयुग त्रेता में तो कुछ सहन करने की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि सारी की सारी जितनी प्रजा होती है, रॉयल फैमिली होती है, सब सतो प्रधान होते हैं। लेकिन उसी राजा को जन्म लेते लेते द्वापर युग में जब आते हैं वो, तो द्वापर युग में उसको सहन करना पड़ता है। उसको जब प्रजा और रॉयल फैमिली आपस में चाहे क्रोध में, अभिमान में आ रहे हों, उस समय आत्माओं को मिलाकर चलाना, वो कला जो होती है वो अभी हम भर रहे हैं अपने अंदर इस संगम युग पर। तो अभी अगर हम सहन करते हैं तो वही आत्माएं जो आज हमें दोष दे रही हैं, गलत कह रही हैं, जबकि हम राइट हैं, वही आत्माएं जाकर के परमात्मा कहते हैं, बहुत बड़ा राज है, वही आत्मा जाकर के सतयुग, त्रेता और द्वापर में भी आपके सामने झुकेंगी, क्योंकि आपके अंदर वो संस्कार बहुत ऊंचे होंगे और उनके अंदर सहन करने की शक्ति नहीं होगी उस समय, तो आप शहंशाह बनेंगे। तो ये बहुत बड़ा राज है जो हमें समझना है। इसलिए सहन करने में घबराओ नहीं। कई बच्चे सहन करते हैं, लेकिन मजबूरी से सहन करना और मोहब्बत से सहन करना, इसमें अंतर है। अगर परमात्मा से प्यार है और परमात्मा चाहते हैं कि हम अपने अंदर, कहते हैं ना, चाबी राम भरते हैं हमारे अंदर, तो परमात्मा हमारे अंदर सहन शक्ति की चाबी भरना चाहते हैं। सहन शक्ति के गुण की, सहन शक्ति के शक्ति की चाबी भरना चाहते हैं। तो हम परमात्मा से अगर मोहब्बत करते हैं और हम चाहते हैं कि परमात्मा जो हमारे लिए चाहते हैं वो करें, तो हमें मोहब्बत से सहन करना बहुत ज़रूरी है। तो एक होता है मजबूरी से सहन करना कि भाई ड्यूटी है, करना ही पड़ेगा, क्या करें, बॉस ने कह दिया, उससे मोहब्बत नहीं होती है। लेकिन परमात्मा से मोहब्बत है और परमात्मा के इस कर्तव्य से अगर हमें मोहब्बत है कि परमात्मा मेरे लिए क्या चाहता है और संसार में शांति फैलाना चाहता है, तो मुझे सहन करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है महसूस करना। तो परमात्मा से मोहब्बत है, परमात्मा के कार्य से मोहब्बत है, परमात्मा संसार में क्रोध, अभिमान, ईर्ष्या, घृणा को घटाना चाहता है और हमें उसमें सहयोग देना है। और सहयोग तब देते हैं जब हम किसी से मोहब्बत करते हैं। परमात्मा कहते हैं इन दोनों चीज़ों में अंतर है, मजबूरी और मोहब्बत में। बातों के कारण सहन नहीं करते हो, लेकिन बाप की आज्ञा है सहनशील बनो।
तो आज्ञा समझ मोहब्बत में मोहब्बत में सहन करना अर्थात स्वयं को परिवर्तन कर लेना, इसकी ही मार्क्स है। अब ये जो मार्क्स होती है, परमात्मा कहते हैं, एक होती पढ़ाई होती है जो कि हम आज अपने घर पर के कमाई के लिए हम पढ़ रहे हैं, जो कि इस जन्म में रहेगी, अगले जन्म में फिर से पढ़ना पड़ेगा स्टार्टिंग से। लेकिन ये जो पढ़ाई है संगम की पढ़ाई, जिसमें अगर हम सहनशीलता में अगर हम मार्क्स, अव्वल मार्क्स ले लेते हैं, हमने बहुत सहन करा और वो सब कुछ हमने मोहब्बत से सहन करा, मजबूरी से नहीं, तो परमात्मा कहते हैं तुम्हें इतने मार्क्स मिलेंगे कि तुम शहंशाह बन पाओगे और तुम ये इस जन्म नहीं, तुम इक्कीस जन्म ही नहीं, तुम द्वापर और कलयुग के अंत तक ये सहनशीलता की शक्ति के कारण बहुत जगहों पर तुम बचते जाओगे, बहुत जगहों पर तुम आगे बढ़ते जाओगे। तो हमें बेहद में सोचना है, हमें ये नहीं सोचना कि अभी के लिए क्यों सहन करूँ, हमें बेहद के लिए एक लॉन्ग टर्म के लिए सहन करना है। तो यही मार्क्स के बारे में परमात्मा कह रहे हैं कि ये मार्क्स है और ये मार्क्स देने वाला कौन है? स्वयं परमपिता परमात्मा, जो हमारे पिता भी हैं, हमारे टीचर भी हैं और हमारे परम शिक्षक भी हैं और सदगुरु भी। omshanti.